दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल दीप्ति सिंह ठाकुर में। यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
अपना परिवार एक लाख से ऊपर पहुंचाने के लिए धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सफलता के लिए शुभकामनाएं। उम्मीद है जल्दी आपका सिलेक्शन सरकारी नौकरी के लिए हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम देखेंगे जनरल हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं।
प्रश्न पहला, विमुख का विलोम शब्द है। पहला उन्मुख, दूसरा मुख, तीसरा समुख और चौथा मुखयुक्त। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है उन्मुख। प्रश्न दूसरा, मोहन आया और वहां कहा का शुद्ध वाक्य होगा। पहला, मोहन ने आया और उसने कहा। दूसरा, मोहन आया और वो कहा। तीसरा, मोहन आया और मोहन ने कहा। चौथा, मोहन आया और उसने कहा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मोहन आया और उसने कहा। प्रश्न तीसरा, आपने हंस दिया का शुद्ध वाक्य है। पहला, आप हंस दिए। दूसरा, हम हंस दिए। तीसरा, हमने हंस दिया। चौथा, हमने हंस। तीसरा, हमने हंसा दिया। और चौथा, हमने हंस दिया। तो दोस्तों सही उत्तर है आप हंस दिए। प्रश्न चौथा, वह कौन सी भाषा है जिसे संघ अथवा कोई राज्य अथवा सरकार विधि द्वारा अपने सरकारी कामकाज में प्रयोग के लिए स्वीकार करती है? पहला उपभाषा, दूसरा राष्ट्रभाषा, तीसरा संपर्क भाषा और चौथा राजभाषा। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है राजभाषा। प्रश्न पांचवा, चाय और वाय किस युग्म रूप के अंतर्गत आते हैं? पहला विरोधी युग्म, दूसरा सार्थक निरर्थक युग्म, तीसरा सर्व पर्यायवाची युग्म, चौथा निरर्थक निरर्थक युग्म। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है सार्थक निरर्थक युग्म। प्रश्न छठवां, खंड काव्य में जीवन के जिस भाग का वर्णन किया गया हो वह रिक्त स्थान में पूर्ण हो। पहला अपने लक्ष्य, दूसरा कार्य में, तीसरा अपने जीवन में और चौथा अपने संपूर्ण जीवन। तो दोस्तों सही उत्तर है अपने लक्ष्य। प्रश्न सातवां, निश्चल का संधि विच्छेद है। पहला नी धन चल, दूसरा नी धन छल, तीसरा नी धन छल, चौथा निस धन छल। तो दोस्तों सही उत्तर है नि धन छल। प्रश्न आठ, प्रगतिशील या वसुधा कहाँ से प्रकाशित होती है? पहला भोपाल, दूसरा रीवा, तीसरा चंदौली, चौथा टन कपूर। तो दोस्तों सही उत्तर है भोपाल। प्रश्न नौवा, पक्ष का अर्थ है पहला पंख और, दूसरा रास्ता और पंख, तीसरा पक्ष और मोर, चौथा और और पक्षी। तो दोस्तों सही उत्तर है पंख और और। प्रश्न दसवां, पहल कहाँ से प्रकाशित होती है? पहला गदरपुर, दूसरा जबलपुर, तीसरा रामनगर और चौथा कानपुर। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है जबलपुर। प्रश्न ग्यारहवा, छंद का नाम बताओ। मुरली अधर धर श्याम सुंदर जब लागते तान है, सुनकर मधुर धुन भावन, भावना में भर है रसखान है। पहला रोला चंद्र, दूसरा हरि गीतिका चंद्र, तीसरा उलाला चंद्र, चौथा गीतिका चंद्र। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है हरि गीतिका चंद्र। प्रश्न बारहवां, छंद का नाम बताओ। धर्म के मर्ग मग में अधर्मी से कड़ी कभी डरना नहीं, चेत कर चलना कुमार रग में कदम धरना नहीं, शुद्ध भावों में भयानक भावना भरना नहीं, ज्ञानवर्धक लेख लिखने में कभी करना नहीं। पहला रोला चंद्र, दूसरा हरि गीतिका चंद्र, तीसरा उलाला चंद्र और चौथा गीतिका चंद्र। तो दोस्तों का सही उत्तर है गीतिका चंद्र। प्रश्न तेरह, अवश्य होना वाला है। प्रश्न तेरह, अवश्य होने वाला है। पहला अवश्य समय भावी, दूसरा अवश्यम भावी, तीसरा घटित और चौथा अवभावी। तो दोस्तों का सही उत्तर है अवश्यम भावी। प्रश्न चौदह, देवेश का संधि विच्छेद है। देव प्लस ईश, दूसरा दव प्लस ईश, तीसरा देवे प्लस ईश, चौथा देवेश देव प्लस ईश। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है देव प्लस ईश। प्रश्न पंद्रह, दुस्तर का संधि विच्छेद है। पहला धुव धंतर, दूसरा दु धंतर, तीसरा दुष धंतर, चौथा धुह धंतर। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है दुह धंतर। प्रश्न सोलह, विभाषा एक प्रांत या रिक्त स्थान में प्रचलित होती है। पहला महाप्रांत, दूसरा उप प्रांत, तीसरा लघु प्रांत, चौथा विशाल प्रांत। तो दोस्तों का सही उत्तर है उप प्रांत। प्रश्न सत्रह, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा रस है? हाय राम कैसे झेले हम अपनी लज्जा अपना शोक। गया गया हमारे ही हाथों से अपना राष्ट्रपिता परलोक। पहला रौद्र रस रस, दूसरा शांत रस, तीसरा भक्ति रस और चौथा करुण रस। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है करुण रस। प्रश्न अठारह, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा रस है? पहला वह बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बोहनी दहसे देन कहे नटी जाए। पहला वात्सल्य रस, दूसरा श्रृंगार रस, तीसरा शांत रस और चौथा भक्ति रस। तो दोस्तों सही उत्तर है श्रृंगार रस। प्रश्न उन्नीस, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा गुण विद्यमान है? बसो मोरे नैनन में नंदलाल, मोहनी मूरत सावरी सूरत, नैना बने विशाल। तो पहला शांत गुण, दूसरा माधुर्य गुण, तीसरा प्रसाद गुण, चौथा ओज गुण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है माधुर्य गुण। प्रश्न बीस, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा गुण विद्यमान है? हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रा स्वतंत्रता पुकारती। पहला माधुर्य गुण, दूसरा प्रसाद गुण, तीसरा तमोगुण और चौथा ओज गुण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ओज गुण। प्रश्न इक्कीस, निम्नलिखित पंक्तियों में निहित अलंकार बताएं। आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। पहला अतिशयोक्ति अलंकार, दूसरा रूपक अलंकार, तीसरा अनुयोक्ति अलंकार और चौथा उपमा अलंकार। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अतिशयोक्ति अलंकार। प्रश्न बाईस, निम्नलिखित पंक्तियों में निहित अलंकार बताएं। पहला, इन्हीं आस अटक्यों रहत अली गुलाब के मूल, अही फेरी बसंत ऋतु इन डारन के मूल। पहला अतिशयोक्ति अलंकार, दूसरा संश्लेष अलंकार, तीसरा रूपक अलंकार और चौथा अनुयोक्ति अलंकार। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अनुयोक्ति अलंकार। प्रश्न तेईस, लाभ हानि किस युग्म रूप के अंतर्गत आते हैं? पहला विरोधी युग्म, दूसरा सार्थक निरर्थक युग्म, तीसरा पर्यायवाची युग्म, चौथा निरर्थक निरर्थक युग्म। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है विरोधी युग्म। प्रश्न चौबीस, इत्र और इतर का क्या अर्थ है? पहला सुगंधित दिव्य और दूसरा दूसरा सुगंधित द्रव और दूसरा, तीसरा सुगंधित द्रव और पहला, चौथा द्रव्य और दूसरा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सुगंधित द्रव और दूसरा।
प्रश्न 25, विद्वान जन एक पंक्ति पर रिक्त स्थान रस डालते हैं, यही कला पल्लवन कहलाती है। पहला, अटके रहते हैं तो हैं और कई बार तो एक पूरी पुस्तक ही। दूसरा, घंटों बोल बोल लेते हैं और कई बार तो कविता ही। तीसरा, घंटों बोल लेते हैं और कई बार तो पूरी एक पूरी पुस्तक ही। चौथा, घंटों चुप रहते हैं और कई बार तो एक पूरी पुस्तक ही। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है घंटों बोल लेते हैं और कई बार एक कई बार तो एक पूरी पुस्तक ही। प्रश्न 26, बास और वास का अर्थ है। पहला सुगंध और निवास, दूसरा दुर्गंध और रहने वाला रहने का स्थान, तीसरा वचन और हवा, चौथा निवास और सुगंध। तो दोस्तों सही उत्तर है दुर्गंध और रहने वाला रहने का स्थान। प्रश्न 27, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? पहला भयानक रस, दूसरा रौद्र रस, तीसरा बीभत्स रस, चौथा अद्भुत रस। तो दोस्तों सही उत्तर है बीभत्स रस। प्रश्न 28, संक्षिप्तीकरण करते समय ध्यान रखें कि पहला विश्लेषणों का अनावश्यक प्रयोग करें, दूसरा विशेषणों का अनावश्यक प्रयोग ना करें, तीसरा संज्ञा का अनावश्यक प्रयोग ना करें, चौथा विस्तार पूर्वक बातों को उल्लिखित करें। तो दोस्तों सही उत्तर है विश्लेषणों का अनावश्यक प्रयोग ना करें। प्रश्न 29, संक्षिप्तीकरण करते समय ध्यान रखें कि पहला उष्मा स्तात आदि अलंकारों का प्रयोग अवश्य करें, तीसरा उपमा दृष्टांत आदि अलंकारों का प्रयोग खूब करें, तीसरा उपमा दृष्टांत आदि अलंकारों का प्रयोग ना करें, चौथा उपमा दृष्टांत आदि अलंकारों का प्रयोग करें। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है उपमा दृष्टांत आदि अलंकारों का प्रयोग ना करें। प्रश्न 30, शुल्क और शुक्ल का अर्थ लिखें। पहला कर और शुक्रा, दूसरा कार और सफेद, तीसरा कर और सफेदा, चौथा कर और सफेद। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है कर और सफेद। प्रश्न 31, विभाषा का क्षेत्र बोली की उपेक्षा रिक्त स्थान होता है। पहला विस्तृत, दूसरा संक्षिप्त, तीसरा विशाल और चौथा संकुचित। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है विस्तृत। प्रश्न 32, अकल चकराना मुहावरे का अर्थ क्या है? पहला सर घूमना, दूसरा कुछ समझ में ना आना, तीसरा अकल चलाना, चौथा चक्कर आना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है कुछ समझ में ना आना।
प्रश्न तैतीस, भयाकुल का सामासिक विग्रह क्या है? पहला भय से रहित, दूसरा भय से युक्त, तीसरा भय से आकुल, चौथा भय से भीत। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है भय से आकुल। प्रश्न चौंतीस, महाकाव्य में रिक्त स्थान सर्ग सर्ग को सर्ग होने चाहिए। प्रत्येक सर्ग के अंत में छंद परिवर्तन होना चाहिए तथा सर्ग के अंत में अगले अंक की सूचना होना चाहिए। पहला आठ या आठ से अधिक, दूसरा आठ से कम, तीसरा छह या छह से अधिक, चौथा सात या सात से अधिक। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आठ या आठ से अधिक। प्रश्न पैंतीस, पारिभाषिक शब्द टॉपिक का क्या अर्थ है? पहला विषय, दूसरा प्रकरण, तीसरा पाठ्यक्रम और चौथा पाठ। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है प्रकरण। प्रश्न छत्तीस, पारिभाषिक शब्द एप्लीकेशन का का क्या अर्थ है? पहला चिट्ठी, दूसरा प्रारूप, तीसरा प्राय प्रत्यावेदन, चौथा आवेदन। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आवेदन। प्रश्न सैंतीस, पारिभाषिक शब्द कैबिनेट का का क्या अर्थ है? पहला अधिवक्ता, दूसरा राज्यसभा सदस्य, तीसरा मंत्रिमंडल और चौथा प्रवक्ता। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है मंत्रिमंडल। प्रश्न अड़तीस, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? पहला अश्रु, दूसरा शोक, तीसरा वियोग और चौथा करुणा। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है शोक। प्रश्न उनचालीस, पल्लवन लेखन के लिए लेखक का रिक्त स्थान होना आवश्यक है। बिना कल्पना के वह पंख विहीन पक्षी के समान है। पहला कल्पनाशील, दूसरा जागृत, तीसरा सुप्तावस्था में, तीसरा चौथा तात्विक। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है कल्पनाशील। प्रश्न चालीस, शकुन का विलोम शब्द है। पहला निशांकु, तीसरा अपशकुन, तीसरा कुशकुन, चौथा कृष्ण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अपशकुन। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा यह प्रयास अच्छा लग रहा होगा। यदि हाँ तो कृपया इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और आप अपने valuable comments suggestion comment box में ज़रूर लिखें, जिससे हम और अच्छे वीडियो बना सकें।
प्रश्न इकतालीस, आँख खुलना मुहावरे का क्या अर्थ है? पहला देखना, दूसरा जग जाना, तीसरा सुबह जगना, चौथा होश आना। तो दोस्तों का सही उत्तर है होश आना। प्रश्न बयालीस, रिक्त स्थान साहित्य शास्त्र में काव्य शोभा के जनक हैं। पहला शब्द शक्ति, दूसरा छंद, तीसरा गुण और चौथा रस। तो दोस्तों का सही उत्तर है गुण। प्रश्न तिरालीस, सभी को काट कर गाजर खिलाओ का शुद्ध वाक्य है। पहला गाजर काट कर सभी को खिलाओ, दूसरा सभी को लाकर गाजर खिलाओ, तीसरा खिलाओ सभी को काट कर गाजर, चौथा खिलाओ सभी को गाजर काट कर। तो दोस्तों का सही उत्तर है गाजर काट कर सभी को खिलाओ। प्रश्न चौवालीस, मिश्र वाक्य को सरल वाक्य में बदलो। यद्यपि वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नर्मतापूर्ण है। पहला, वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नर्मतापूर्ण है। दूसरा, नम्रता। तीसरा, दूसरा, मंत्री बन जाने पर भी उसका व्यवहार नर्मतापूर्ण है। तीसरा, जब उस वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है। चौथा, यद्यपि वह मंत्री बन गया यथापि उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है। तो दोस्तों का सही उत्तर है मंत्री बन जाने पर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है। प्रश्न पैंतालीस, जल्दी पर्यायवाची है। पहला नदी, दूसरा कीचड़, चौथा सरोवर और चौथा समुद्र। तो दोस्तों सही उत्तर है समुद्र। प्रश्न छियालीस, जलाशय शब्द का पर्यायवाची है। पहला सागर, दूसरा सरोवर, तीसरा निर्झर और चौथा सरिता। तो दोस्तों का सही उत्तर है सरोवर। प्रश्न सैतालीस, स्थायी भाव क्रोध किस रस का है? पहला वात्सल्य रस, दूसरा रौद्र रस, तीसरा शांत रस और चौथा वीर रस। तो दोस्तों सही उत्तर है रौद्र रस। प्रश्न अड़तालीस, सरल वाक्य को मिश्र वाक्य में बदलो। परिश्रम करने पर परिस्थिति भी अनुकूल हो जाती है। पहला, परिश्रम करने पर परिस्थिति भी प्रतिकूल हो जाती है। दूसरा, परिश्रम करने पर परिस्थिति भी अनुकूल हो जाती है। तीसरा, जब परिश्रम किया जाता है तो परिस्थिति भी प्रतिकूल हो जाती है। चौथा, जब परिश्रम किया जाता है तो तब परिस्थिति भी अनुकूल हो जाती है। तो दोस्तों का सही उत्तर है जब परिश्रम किया जाता है तब परिस्थिति भी अनुकूल हो जाती है। प्रश्न उनपचास, सरल वाक्य को मिश्र वाक्य में बदलो। रेखा ने मुझे अपने साथ चलने को कहा। पहला, रेखा ने मुझे कहा कि मैं उसके साथ चलूं। दूसरा, रेखा ने मुझे साथ चलने को कहा। तीसरा, रेखा ने मुझे कही मैं साथ चलूं।
चौथा, रेखा मुझे अपने साथ चलने को कहा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है रेखा ने मुझे कहा मैं उसके साथ चलूं। प्रश्न पचास, सरल वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदलो। बच्चा दौड़कर मेरे पास आया। पहला, जयो ही बच्चा दौड़ा वह मेरे पास आया। दूसरा, जैसे ही बच्चा दौड़ा वे वैसे ही मेरे पास आया। तीसरा, बच्चा दौड़ कर मेरे पास आया। और चौथा, बच्चा दौड़ा और मेरे पास आया। तो दोस्तों उसका सही उत्तर है बच्चा दौड़ा और मेरे पास आया। प्रश्न दोस्तों अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। प्रश्न इक्यावन, जिस पर अनुग्रह किया गया हो। पहला अनुग्रहित, दूसरा अनुगणित, तीसरा अनुग्रहित, चौथा अनुग्रहित। प्रश्न दोस्तों का सही उत्तर है अनुग्रहित। प्रश्न बयालीस, होन को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? पहला जहां, दूसरा तहां, तीसरा यहाँ, चौथा वहां। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है वहां। प्रश्न तिरपन, हिकमत को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? पहला हींग रखने की डिब्बियां, दूसरा हींग बेचने वाला, तीसरा खातिरदारी और चौथा उपाय। तो दोस्तों सही उत्तर है उपाय। प्रश्न चौपन, महादेव का सामासिक विग्रह क्या है? पहला महादेव, दूसरा शिव, तीसरा भोलेनाथ, चौथा महान है जो देव। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है महान है जो देव। प्रश्न पचपन, तिल का अर्थ है? पहला तेल, शरीर में कला चिन्ह थोड़ा, तीसरा दूसरा तिलहन शरीर में कला चिन्ह और ज्यादा, तीसरा तिलहन शरीर में कला चिन्ह और पीला, चौथा तिलहन शरीर में कला चिन्ह और थोड़ा। तो दोस्तों का सही उत्तर है तिलहन शरीर में कला चिन्ह, काला चिन्ह और थोड़ा। प्रश्न छप्पन, गुदना और गुथना का अर्थ क्या है? पहला चोटी बनाना और भीड़ भीड़ना, दूसरा सानना और पिरोना, तीसरा भीड़ना और लिपटना, चौथा पिरोना और आटा सानना। तो दोस्तों इसका उत्तर है पिरोना और आटा सानना। प्रश्न सत्तावन, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। झूठी बात बातें सुनते ही मेरा रिक्त स्थान लगता है। पहला मन लग, लगने, दूसरा दिल बैठने, तीसरा खून खोलने, चौथा कलेज मुंह को आने। तो दोस्तों सही उत्तर है खून खोलने।
प्रश्न अट्ठावन, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। आजकल सरकारी दफ्तर में सिर्फ रिक्त स्थान होता कुछ नहीं है। पहला, कागजी नाव चलते हैं। दूसरा, कागजी घोड़े दौड़ते हैं। तीसरा, कागजी घोड़े बैठते हैं। और चौथा, कागजी जहाज उड़ते हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है कागजी घोड़े दौड़ते हैं। प्रश्न उनसाठ, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। समानता का अर्थ रिक्त स्थान नहीं है बल्कि सबको समान अवसर और जीवन मूल्य देना है। पहला, एक आंख बहाना। दूसरा, एक से तीन बनाना। चौथा, ओखली में सिर देना। चौथा, एक लाठी से सबको हाँकना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है एक लाठी से सबको हाँकना। प्रश्न साठ, चित्त को प्रश्न प्रसन्न करने वाला रिक्त स्थान होता है। पहला, रीति गुण। दूसरा, माधुर्य गुण। तीसरा, ओज गुण। और चौथा, प्रसाद गुण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है माधुर्य गुण। प्रश्न इकसठ, इस गद्य को ध्यान से पढ़े और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। मानव का अकारण ही मानव के प्रति अनुदार हो उठना न केवल मानवता के लिए लज्जाजनक है वरन अनुचित अनुचित भी है। वस्तुतः यथार्थ मनुष्य वही है जो मानवता का आदर करना जानता है, कर सकता है, केवल इसलिए कि कोई मनुष्य बुद्धिहीन है अथवा दरिद्र, वह घृणा का तो दूर दूर रहा, उपेक्षा का भी पात्र नहीं होना चाहिए। मानव तो इसलिए सम्मान के योग्य है कि मानव है, भगवान ही की सर्वश्रेष्ठ रचना है। प्रश्न, सम्मान का विलोम शब्द लिखिए। पहला अपमान, दूसरा अपमान, तीसरा दुश्मन और चौथा अपमाना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अपमान। प्रश्न बासठ, इस गद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, यथार्थ मनुष्य किसे कहा गया है? पहला, यथार्थ मनुष्य उसे कहा गया है जो मानवता का आदर करना जानता हो है। दूसरा, यथार्थ मनुष्य उसे कहा गया है जो मानवता का आदर करना जानता है। तीसरा, यथार्थ मनुष्य उसे कहा गया है जो अमानवीयता का आदर करना जानता है। चौथा, पर मात मनुष्य उसे कहा गया है जो मानवता का आदर करना जानता है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है यथार्थ मनुष्य उसे कहा गया है जो मानवता का आदर करना जानता है। प्रश्न तिरसठ, इस गद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें।
मानव का आकरण ही मानव के प्रति अनुदार अनुदार हो उठना न केवल मानवता के लिए लज्जाजनक है, वरन अनुचित भी है। वस्तुतः यथार्थ मनुष्य वही है जो मानवता का आदर करना जानता है, कर सकता है, केवल इसलिए कि कोई मनुष्य बुद्धिहीन है अथवा दरिद्र, वह घृणा का तो दूर है, उपेक्षा का भी पात्र नहीं होना चाहिए। मानव तो इसलिए सम्मान के योग्य है कि मानव है, भगवान की सर्वश्रेष्ठ रचना है। प्रश्न, मानव को क्यों सम्मान के योग्य है? पहला, मानव सम्मान के योग्य है क्योंकि वह अमानव है और ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। दूसरा, मानव सम्मान है के योग्य है क्योंकि वह मानव है और ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। तीसरा, मानव सम्मान के योग्य है क्योंकि वह मानव है और ईश्वर की आकृति है। चौथा, मानव सम्मान है के योग्य है नहीं है क्योंकि वह मानव है और ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मानव सम्मान के योग्य है क्योंकि वह मानव है और ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। प्रश्न चौसठ, इस गद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, उपयुक्त गद्यांश का सारांश होगा। पहला, मानव ईश्वर की अनुपम कृति है, उसे दंडतापूर्वक बुद्धिहीन और गरीबी गरीबों का सम्मान और असहायता करना चाहिए तथा किसी से घृणा नहीं करना चाहिए। दूसरा, मानव ईश्वर की अनुपम कृति है, उसे अनुदारता पूर्वक बुद्धिहीन और गरीबी गो का सम्मान और सहायता करना चाहिए तथा किसी से घृणा नहीं करना चाहिए। प्रश्न और तीसरा, मानव ईश्वर की अनुपम कृति है, उसे उदारतापूर्वक बुद्धिहीन और गरीबों का सम्मान और सहायता करना चाहिए तथा किसी से घृणा नहीं करना चाहिए। चौथा, मानव ईश्वर की अनुपम कृति है, उसे उदारतापूर्वक बुद्धिहीन और अमीरों का सम्मान और सहायता करना चाहिए तथा किसी से घृणा नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मानव ईश्वर की अनुपम कृति है, उसे उदारतापूर्वक बुद्धिहीन और गरीबों का सम्मान और सहायता करना चाहिए तथा किसी से घृणा नहीं करना चाहिए। प्रश्न पैंसठ, इस गद्य को ध्यान से पढ़े और नीचे के प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए। पहला, मानवता। पहला मानवता, दूसरा मानवता, तीसरा मनवता, चौथा मानवता। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मानवता। प्रश्न छाछठ, इस पद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक विश्राम स्थल है, जीव जहां से फिर चलता है धारण कर वह जीवन संभल।
मृत्यु एक शरीर सरिता है जिसमें श्रम में कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है, काया रूपी वस्त्र बहाकर। प्रश्न, श्रम से कतार कौन होता है? पहला, काया श्रम से कातर। प्रश्न, श्रम से कातर कौन होता है? पहला, काया श्रम से कातर होता है। दूसरा, व्यक्ति श्रम से कतार होता है। तीसरा, व्यक्ति श्रम से कातर होता है। चौथा, मृत्यु श्रम से कातर होता है। तो दोस्तों सही उत्तर है व्यक्ति श्रम से कातर होता है। प्रश्न सड़सठ, इस पद्य को ध्यान से पढ़े और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, कवि ने मृत्यु का स्वागत किस प्रकार करने को कहा? पहला, कवि ने मृत्यु का स्वागत भय से भय, भय से करने को कहा। दूसरा, कवि ने मृत्यु का स्वागत निर्भयता से करने को कहा। तीसरा, कवि ने मृत्यु का स्वागत निर्भरता से करने को कहा। चौथा, कवि ने मृत्यु का स्वागत निर्दयता से करने को कहा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है कवि ने मृत्यु का स्वागत निर्भयता से करने को कहा। प्रश्न अड़सठ, इस पद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, कवि ने मृत्यु का एक शरीरता है, कवि ने मृत्यु एक शरीरता है क्यों कहा? पहला, मृत्यु नदी के समान निरंतर गतिमान है और इस जन्म रूपी नदी में नहाकर जीवात्मा नया शरीर धारण करती है। दूसरा, मृत्यु नदी के समान निरंतर गतिमान है जो इस मृत्यु रूपी तालाब में नहाकर जीवात्मा नया शरीर धारण करती है। तीसरा, मृत्यु नदी के समान निरंतर गतिमान है और इस मृत्यु रूपी नदी में नहाकर जीवात्मा या नया शरीर धारण करती है। चौथा, मृत्यु तालाब के समान निरंतर गतिमान है और मन इस मृत्यु रूपी नदी में नहाकर जीवनात्मा का नया शरीर धारण करती है। तो दोस्तों सही उत्तर है मृत्यु नदी के समान निरंतर गतिमान है और इस मृत्यु रूपी नदी में नहाकर जीवात्मा नया शरीर धारण करती है। प्रश्न उनसत्तर, इस पद्य को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्रश्न, काया रूपी वस्त्र में किस अलंकार का प्रयोग है? पहला श्लेषण अलंकार, दूसरा रूपक अलंकार, तीसरा दृष्टांत अलंकार, चौथा उपमा अलंकार। तो दोस्तों सही उत्तर है रूपक अलंकार। प्रश्न सत्तर, इस पद्य को ध्यान से पढ़े और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें।
प्रश्न, मृत्यु को विश्राम स्थल क्यों कहा गया है? पहला, क्योंकि जहां जंतुओं का शरीर रुक कर विश्राम करता है और शरीर नहीं बदलता है। दूसरा, क्योंकि जहां जंतुओं का शरीर रुक कर विश्राम करता है और शरीर बदलता रहता है। तीसरा, क्योंकि जहां मनुष्य का शरीर रुक कर विश्राम करता है और शरीर बदलता है। चौथा, क्योंकि जहां मनुष्य का शरीर चलते हुए शरीर बदलता है, बदलता रहता है। तो दोस्तों सही उत्तर है क्योंकि जहां मनुष्य का शरीर रुककर विश्राम करता है और शरीर बदलता रहता है।
Subscribe our channel. Please press bell icon for latest update. Thank you.